नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे Fossil Fuels के बारे में। जो Fossil Fuels होते हैं वो क्या होते हैं, तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो फॉसिल फ्यूल क्या है हमारे, ये हमारे बने कैसे थे। जो प्लांट और एनिमल्स थे जो कि हमारी अर्थ पे कई मिलियंस ऑफ ईयर एगो रह रहे थे, तो वो जो है धरती के ऊपर इस तरह की विपदा के कारण वो नीचे दब गए, धरती के बहुत ही नीचे, परत के नीचे, परत दर परत उनके ऊपर चढ़ती गई, जिससे कि क्या हुआ, वो उनके ऊपर जो परतें थी वो हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर अप्लाई करती गई, जिससे कि कई मिलियंस ऑफ ईयर के बाद जो है इस हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर के ऊपर Fossil Fuels बने। Fossil Fuels हमारे क्या क्या हैं, जैसे कोयला है, Petroleum है, Natural Gas है, ये सारी चीज़ें तो ये वहाँ पर बननी स्टार्ट हुई। तो जैसे प्लांट थे और जो एनिमल्स थे जो अर्थ के नीचे दब गए और वहाँ पर कोयला बना, इसी तरह से जो सी एनिमल्स और सी लिविंग प्लांट थे वो सी के नीचे जब दबे, जो सी के नीचे जो ज़मीन थी उसके नीचे दब गए, तो वहाँ पर Petroleum बनना स्टार्ट हुआ। इस तरह से अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह के फॉसिल फ्यूल पाए गए और अलग-अलग क्वालिटी भी इनकी मिलती है अलग-अलग जगह। तो वो जो है हमारे फॉसिल फ्यूल होते हैं जो मिलियंस ऑफ ईयर के बाद जो बने हैं अर्थ के अंदर एक्सट्रीम प्रेशर और टेम्परेचर की कंडीशन पर। तो पहले बात कर लेते हैं कि जो कोयला है वो क्या है। तो जो कोयला है इसको हम coal बोलते हैं, और जो coal होता है हमारा, ये हमारा एक मिक्सचर होता है कंपाउंड्स का। ये हमने जाना कि ये बना कैसे, जो प्लांट और एनिमल थे अर्थ के ऊपर, तो वो जो है जैसे एक दलदल सी बनती चली गई और उसके नीचे दबते चले गए, और हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर के ऊपर कई मिलियंस ऑफ ईयर्स के बाद हमें कोयला मिला नीचे, ये कोयले के अंदर कन्वर्ट हो गया। तो ये एक नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स भी है, तो इसलिए इसको हमें लिमिट में ही यूज़ करना चाहिए। तो जो कोयला होता है ये हमारा होता है mixture of compounds. Mixture of compounds यानी कि जो कि कंपाउंड्स हैं कार्बन के, हाइड्रोजन के, ऑक्सीजन के और इसी तरह से स्मॉल अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन और सल्फर कंपाउंड्स, इनका ये मिक्सचर होता है। अब जो इंडिया है, अगर हम इंडिया की बात करें, भारत के अंदर काफ़ी सारे कोयले के भंडार मिलते हैं। कहाँ कहाँ पर ये मिलते हैं? ये हमें मिलते हैं बिहार में मिलते हैं, उड़ीसा में मिलते हैं। बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, इसी तरह से जो वेस्ट बंगाल है तो वेस्ट बंगाल में ये हमें मिलते हैं, और इसी तरह से मध्य प्रदेश एमपी हो गया, वहाँ पर हमें मिलते हैं। तो हमारी कंट्री जो है देखिए उसके पास काफ़ी ज़्यादा जो है कोयले के भंडार है, इसलिए ये एक महत्वपूर्ण फ्यूल बन जाता है कि हम इसका यूज़ कर सकें और एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है पूरे भारत की हम उसको कवर कर सकें।
तो इसीलिए जो है कोयला जो है ज़्यादातर थर्मल पावर प्लांट्स में यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए, एज ए फ्यूल भी यूज़ किया जाता है इंडस्ट्रीज़ के अंदर या घरों के अंदर। तो कोयले का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो जो कोयला होता है कई प्रकार का होता है। ये जो इसके प्रकार होते हैं उनके अंदर जो कार्बन की परसेंटेज है उसके हिसाब से इसको अलग-अलग जो है प्रकार या टाइप आप बोल सकते हैं, अलग-अलग टाइप में पाया जाता है। अब ये कहाँ से माइन किया जाता है यानी कि कहाँ से निकाला जाता है उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है। जैसे कि टाइप ऑफ coal के अंदर बात करें, अगर पीट coal की बात करें हम, तो इसके अंदर जो कार्बन की परसेंटेज है, अगर हम कार्बन की परसेंटेज की बात करें तो वो होती है इसके अंदर 27% जो कि काफ़ी कम है। और इसीलिए जो इसकी क्वालिटी है, अगर हम इसकी क्वालिटी की बात करें तो ये पुअर क्वालिटी का होता है जो कि पीट coal है। उसके बाद लिग्नाइट coal जो है इसके अंदर जो है इससे थोड़ी सी ज़्यादा होती है, 28 से 30% के लगभग होती है, और जो वो भी जो है पुअर क्वालिटी का होता है। उसके बाद बिटुमिन coal जो होता है इसके अंदर अच्छी क्वांटिटी होती है, जो हमारे परसेंटेज ऑफ कार्बन है 78 से 87% तक होता है, इसलिए इसको गुड क्वालिटी ऑफ coal बोला जाता है। उसके बाद लास्ट में आ जाता है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट के अंदर लगभग जो कार्बन की परसेंटेज है 94 से 98% होती है, इसलिए इसको बेस्ट फ्यूल बोला जाता है, या कहें कि बेस्ट जो है टाइप बोला जाता है coal का। तो इसलिए जो coal के टाइप है आप अलग-अलग तरह से देख सकते हैं, अकॉर्डिंग टू कार्बन परसेंटेज और अकॉर्डिंग टू माइनिंग कहाँ से इसको माइन किया गया है, इसलिए अलग-अलग परसेंटेज आपको मिलती है। अब इसके यूजेस देख लेते हैं कि यूजेस क्या हैं हमारे coal के। सबसे पहला जो इसका यूज़ है ये डोमेस्टिक पर्पज़ पे भी, पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जाता है, यानी कि घरेलू फ्यूल की तरह भी यूज़ किया जाता है, और इंडस्ट्रीज़ के अंदर भी ये फ्यूल की तरह यूज़ किया जाता है। तो घरेलू और इंडस्ट्रियल फ्यूल की तरह ये यूज़ किया जाता है। जब हम coal को बर्न करते हैं एयर के अंदर तो वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है, जिससे कि ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस बन जाती है और लोट्स ऑफ हीट रिलीज होती है। तो आप क्या करते हैं, coal को बर्न करें, coal को आपको क्या करना है, बर्न करना है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, यानी कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आप इसको बर्न करेंगे या कहें कि एयर की प्रेजेंस में बर्न करेंगे तो ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड, अ, लिबरेट करता है, जो कि एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन यानी कि लोट ऑफ हीट यहाँ से निकलती है जिसका हम यूज़ करते हैं। अब ये जो हीट होती है ये कुकिंग के लिए घरों के अंदर यूज़ की जाती है या फिर इंडस्ट्रीज़ के अंदर बॉयलर्स के अंदर यूज़ की जाती है वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए। तो इस तरह से एक पहला यूज़ तो यही हो गया कि एज ए फ्यूल हम इसको यूज़ करते हैं, एज ए फ्यूल। दूसरा हम इसको यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए। तो इसके थ्रू जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है, थर्मल पावर प्लांट्स के अंदर इसका यूज़ किया जाता है, वहाँ पर ये यूज़ करते हैं।
उसके बाद अगर हम coal का डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं, अब डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन क्या होता है? डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के अंदर एयर की एब्सेंस होती है, तो वहाँ पर ये प्रोसेस की जाती है। डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन जब हम coal का करते हैं तो हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है कोक मिलता है, कोल तार मिलती है, कोक, कोल तार और coal गैस मिलती है। इस तरह की चीज़ें हमें मिलती हैं, कोक, कोल तार और coal gas. Destructive distillation process हमने पिछले लेक्चर में पढ़ी थी। अब जो कोक होता है इसके अंदर लगभग 98% कार्बन होता है, 98% कार्बन। और ये जो 98% कार्बन है, इसीलिए जो कोक है एज ए रिड्यूसिंग एजेंट भी यूज़ किया जाता है। उसके अलावा जो कोक, इसका कोयले का यूज़ होता है सिंथेटिक ऑयल बनाने में और Natural Gas बनाने में भी किया जाता है। तो सिंथेटिक ऑयल और Natural Gas, इनके अंदर भी ये बनाने में भी इसका यूज़ होता है। तो इतने सारे यूजेस होते हैं coal के। तो ये था हमारा Fossil Fuels क्या होते हैं और coal के बारे में हमने कुछ जानकारी ली। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।